following conversion is carried out using, मतलब हम ये conversion करा रहे हैं, इस conversion को हम कैसे करा सकते हैं, पहला option क्या दे रखा है, hydroboration, इसका हम hydroboration करा दे हैं, फिर oxidation करा दे है, followed by John's re-oxidation, John's re-agent, John's oxidation, मतलब John's re-agent, CRO3 और H2SO4, H2SO4, John's re-agent की अगर मैं बात करूं, अगर मैं John's re-agent की बात करूं, तो क्या होता है, CRO3 और इसके साइड में H+, रहता है, जनरली H2SO4 यूज करते हैं, क्या काम करता है, अगर आपका 1 डिग्री है, 1 डिग्री एलकोहल है, 1 डिग्री एलकोहल है, तो उसमें किस में convert कर देगा, कारवोकजली के एसीड में, किस में convert कर देगा, CROH में उसे convert कर देगा, 2 degree alcohol है तो आपका क्या काम करेगा ketone में किस में convert कर देगा ketone में convert कर देगा और 3 degree वाले से जो है वो reaction नहीं करता है 1 degree वाले को C2H में convert कर देगा 2 degree वाले को ketone में convert कर देगा कौन जोन्स reagent की अगर मैं बात करूँ तो इसका answer आप मुझे comment box में बताईए जल्दी से comment करके बताईए कि हाँ इसका answer ये वाला होगा सोनी देवी जी करेगी B answer होगा बेकतर oxidation चलो देखते हैं सबी जो लोग A answer कर रहे हैं surface chemistry C answer कर रहे है adjust energy A answer कर रहे है स्रेयांसी जी C answer कर रहे है चलिए भई देखते हैं क्या होगा एक एक करके देखे हैं पहला देखते हैं A वाला कहता हाइड्रो बोरेशन और oxidation तो सबस्पर पहले इसका क्या करा दे इस compound की अगर मैं बात करूँ तो इसका हाइड्रो बोरेशन मैं करा रहा हूँ तो ये हमारा compound है हमारा methyl लगा हुआ है ये अगर हाइड्रो बोरेशन करा हूँ किससे मतलब बी एस थिरी की प्रेजेंस में जो है वो जो है किससे ह्टू ओ तू से अगर मैं reaction करा हूँ तो हमारा जो compound बनेगा वो कुछ इस तरह का बनेगा कि जो हमारा compound बनेगा डबल बॉंड की less subtreated side पर OH आ जाएगा डबल बॉंड की less subtreated side पर OH आएगा किलियर फिर कहते हैं जोन्स रियेजेंट कितने डिगरी अलकुहल है बन डिगरी अलकुहल किसमें कनवर्ट कर देगा इसा COOH में तो अगर जोन्स रियेजेंट से रियेक्शन इसकी करा दू जोन्स रियेजेंट CRO3 और यहां हमारा H प्लस दे रखा है अगर इसकी में जोन्स रियेजेंट से रियेक्शन करा दू तो क्या हो जाएगा COOH हमारा ये compound बन जाएगा क्या ये compound वो compound same है नहीं है तो इसका मतलब A वाला आंसर नहीं हो सकता किलियर एकदम देख लीजे रियेक्शन कैसे करीए अगर मैं इसका जो हाइड्रो वोरेशन करा हूँ तो किधर OH बनेगा हमारा लेस अप्रिट साइड लेस अप्रिट साइड OH बना है फिर इसकी जो है रियेक्शन करा ही तो C double H इधर बना किलियर तो ये नहीं हो सकता तो इससे जो है मैं साप कर देता हूँ कि मतलब हमारा फस्ट बाला आंसर नहीं होगा सेकिंड बाला उप्शन चेक करते हैं बेकर ऑक्सिडेशन followed by हेलो फॉर्म रियेक्शन हेलो फॉर्म रियेक्शन मतलब कौन सी ओरी आइडो फॉर्म आप करा सकते हो ब्रोमो फॉर्म करा सकते हो जिसमें भी मतलब आपकी मर्दी करे तो हेलो फॉर्म रियेक्शन हो रही है तो चलो भई ये देख लेते हैं कि हमारा कुछ इस तरह से है और यहां के लगवा है हमारा यह मिथाईल लगा हुआ है और सबसे पहले कहा है बेकर प्रोसेस तो बेकर प्रोसेस हमने करा दिया किसकी प्रजेंस में होता है PDCL2 की presence में जो है baker process होता है यह हमने करा दिया जो भी इसका baker process का mechanism है वो आप देख सकते हो अगर baker process करा है तो baker process में होता है क्या है हमारा carbonil group बनता है और carbonil group किधर बनता है more subtreated side मतलब इधर हमारा क्या बना है carbonil group more subtreated side अगर इसका मैं क्या करूँ hello form reaction करा दूँ hello form reaction hello form reaction किसकी presence में suppose करो CA OH twice और I2 की presence में मैं करा रहा हूँ यह CA OI की presence में आप करा सकते हो अगर hello form reaction करा हूँ तो यहां से क्या बन जाएगा हमारा हमारा hello form बन जाएगा और यह क्या बनेगा हमारा compound कुछ इस तरह से बन के आएगा कि इधर लिख देता हूँ यह compound hello form reaction के बाद लिख देता हूँ इधर की तरह कि यह यह और हिहां क्या बन जाएगा CWH बन जाएगा क्या यह compound यह compound same है बिल्कुल same है तो इसका हमारा दूसरा वाला answer हमारा ठीक है अच्छ बात आई hello form reaction कि तो थोड़े हैं समझिएगा अगर hello form reaction की बात करूँ hello form reaction कौन-कौन से compound हमारे hello form reaction देते हैं पर्स्ट बात ग्रूप में क्या होना चाहिए CH3 C double bond O अगर कहीं भी हमारा यह group present है कहीं भी हमारा acetate group present है तो वो hello form reaction देगा दूसरी बात कहीं भी हमारा CS3, CH2, OH जो है और इसके आगे मरलब CS3, CH2, OH अगर यह है तो यह hello form reaction देगा तीसरी चीज अगर मैं 2 degree alcohol की बात करूँ तो 1 degree alcohol है 2 degree alcohol की बात करूँ तो कहीं भी हमारा CS2, CH अगर कहीं भी यह group present है इतना CS3, CH, OH तो वो hello form reaction देगा तीसरी चीज देखिए CS3, C double bond O, O, C2, H5 यह है यह भी hello form reaction देगा अब आपके दिमाग माईगी hello form reaction क्यों देगा भी बताता हूँ अगर यह reaction करेगा तो यह ऐसे क्या होगा CS3, C double bond O, OH बन जाएगा फिर हमारा क्या बनेगा CS3, CH2, OH बनेगा और मैंने बता था यह वाला alcohol कैसा है जो hello form reaction देता है 1 degree alcohol में केबल एक है alcohol है जो hello form reaction देता है कौन सा है यह वाला यह लिखा हुआ है तो इसका मटलब इससे क्या बनना है alcohol बनना है जो hello form reaction देगा अब आपके दिमाग में question आ रहा होगा कि hello form reaction किस तरह ऐसा होगी कि hello form reaction हो कैसा रही है तो देखिए मैंने आपको बता दिया कौन कौन से compound देंगे सारी चीज़ मैंने बता दी अच्छा फोर्ड एक एक और बता देता हूँ अगर बात करूँ CH3, C double bond और इधर कोई भी बड़ा सा गुरूप लगा हूँ आर माल लीजिए इसे क्या करते हैं बेस देते हैं बेस सपोच करो CA OH का twice और जो हमने क्या दिया I2 यह हमने दिया बेस क्या है हमारा यह calcium oxide अब यह क्या काम करेगा बेस यहां सा hydrogen accept करेगा hydrogen accept करेगा तो क्या बना CH2 माइनस C double bond और अब यह क्या काम करेगा I2 से reaction करेगा इस negative charge का टेक होगा iodine पर और यह iodine हो जाएगा बाहर क्या बनेगा CH2 iodine और जो है C double bond OR अगर यह same process तीन बार फोलो हो जाए कि यहां से hydrogen निकले iodine लगे hydrogen निकले iodine लगे तो आपके सामने compound क्या आएगा C I3 C double OR यह R अब इसकी अगर जो हमारा base दे रखा है उस base से reaction हो जाए इस वाले से तो negative charge का टेक ही हा यह गया है यह गया है और यह निकल गया बाहर तो क्या बनेगा C I3 और यहां से hydrogen आजाएगा क्या बनागे आपका yellow foam इसका नाम क्या iodine लगा हुए halogen में iodine लगा हुए तो इसका नाम क्या होगा आइडो फोम क्या नाम होगा इसका आइडो फोम आपका बनना है तो कुछ इस तरह से reaction होती है समझ मां आगी होगी आप सभी को आसा करता हूं हेलो फोर्म reaction में सोट में आपको बता दी चलो भाई दूसरा मतलब ठीक है अब तीशा थर्ड नंबर का चेक कर लेते हैं थर्ड वाला के कह रहे है ओक्जी मर्क्यूरेशन डी मर्क्यूरेशन फोलोड वाई जॉन्स र है और फिर ईश्कि की reaction करा हूं ना भी एच फ़ोड्स है तो यह क्या है हमारा Оप्जी मर्क्यूरेशन इससे डी मर्क्यूरेशन तो च्राकरता है इंधर का लगा देगा ऊच लगा देगा तो जो हमारी संभ डिक्र संभ क साइड है उधर क्या बन जाएगा ओग जी मर्कुरेशन, डी मर्कुरेशन से OH बन जाएगा, इधर यह बन गया, सोरी, जो हमारी more सब्कुरेटेटर साइड है, OH बन गया किलिया, फिर उसकी रियेक्शन अगर जोन्स रियेजेंट से करा दूं, CRO3H प्लस से रियेक्शन करा दूं तो देखिए, आपके सामने कंपाउंड किस तरह का आएगा, यह आपका final compound बनेगा, 2 degree alcohol को कार्वोनिल ग्रूप में चेंज करेगा, फिर क्या है, ओजोनोलाइसेस फोलोड वाई हेलोफोर्म रियेक्शन, इसका जो है, ओजोनोलाइसेस करा दिया, फिर हेलोफोर्म करा रहे है, अगर इसका और जोनोलाइसेस करा ओगे, तो क्या बन जाएगा, यहाँ जो है, ओ लग जाएगा, यह, यह, क्या यह, हेलोफोर्म रियेक्शन दे सकता है, नहीं देगा, दोनों लग लग समझे मागे कि Jones Reagent क्या है और Hydroboration क्या है फिर आपको समझे मागे बेकर प्रोसेज में क्या होता है और हेलो फोम रियक्षन कैसा होती है कौन-कौन से देते हैं समझे माया फिर Oximercuration, Demercuration में क्या होता है फिर Ozone Lysis में क्या होता है देखे एक कोश्चन के आपको लग रहा है कि इनके बीच का बॉन टूटता है नहीं इनके बीच का बॉन तो नहीं टूटता मतलब की नोरिश टाइप बन रियक्षन तो नहीं होई है नोरिश टाइप बन रियक्षन नहीं होई है हमारी नोरिश टाइप में बन में क्या होता यह बन टूटता यह तोटता है सब्सक्राइब के बीच कावोन तूटता है तो अलफा पोजिशन बीटा पोजिशन गामा पोजिशन यह है हमारी और जो है करेगा क्या हमारा कि हाइड्रोजन यहां वाला जो है यह हाइड्रोजन एक्सेप्ट करेगा कि यह वाला हाइड्रोजन यह कार्बोनिल गुरूप एक्सेप्ट कर लेगा तो यह हाइड्रोजन अग कि हमारा OH लग गया यह रेडिकल बना अब क्या होगा इनके बीच का यह वाला बॉंड टूट जाएगा और एक रेडिकल यहाँ बनेगा एक रेडिकल यहाँ बनेगा ऐसा हुआ तो इसका मतलब यहाँ क्या बन जाएगा डबल बॉंड और कितनी मेंबर रिंग बनी एक दो 3,4,5,5-member ring double bond, 5-member ring बना ही और इसमें double bond बना दिया, ठीक, double bond रहा है उसके next बारे carbon पर, मतलब इस बारे यहां अगर double bond बना है तो इसके यह बारे carbon पर जूड़ा हुआ, यह जूड़ा हुआ है ठीक है, और हिहां क्या हुआ हमारा, कि अगर यह तुटा यहां से तो यहां जो है एक double bond बना, यहां OH बना और यहां pH, कुछ इस तरह का हमारा compound बना, और इसमें क्या होगा, इसमें tau tomor, इसका जो है आप tau tomor बना सकते हो तो tau tomor बनाओगे तो आपका क्या बनेगा इधर और यह double bond OEP, इस तरह का कुछ compound बनेगा कौन सा compound है यह देख लीजिए B वाला compound है, तो इसका जो है B वाला answer हो जाएगा, देखते कितने लोगों ने answer ठीक दिया है Noris type 2, बिल्कु Noris type 2 है, बिल्कु Noris type 2 है कुलदीब सर्मा जी करें, repeat कर जीए, देखो कुलदीब जी ध्यान से देखिए यह जो reaction है, यह Noris type 2 reaction है Noris type 1 में क्यों होता है कार्वोनील गुरुप के बीच काबोन तूटता है ठीक है, और इसमें क्या हुआ, इसमें हाइडरोजन एक्सेप्ट करा और फिर OH बना और फिर कुछ इस तरह से यह reaction, आपको चारी reaction पढ़नी होती है अगर फोटो केमिस्टी की बात करो Noris type 1, Noris type 2 वाइटन reaction और एक पटर्नो गुच्ची reaction आपको चारी reaction जो है फोटो केमिस्टी और गैनिक में पढ़नी होती है तो इसका आंसर कुछ इस तरह से हो जाएगा अगर मैं पैलेडियम से reaction करा हूँ तो क्या होगा यहां hydrogen और यहां hydrogen यह वाला बोन यहां से तूट जाएगा भाई अगर इसकी बात करों तो इसे क्या कहते है BNO, Benzyl यह कैसा गुरूप है, Benzyl, BN ठीक है, और इसे क्या होगा यहां से तूट जाएगा तूट के क्या बनेगा यहां से क्या बनेगा pH-CH3 pH मतलब Benzening उससे क्या लगवा है CH3 लगा हुआ है clear यहां से क्या बना हुए OH, hydrogen बना अब यह क्या होगा यह हईडरोजन यह से क्या होगा यह ऐसा जाएगा और यह ऐसा जाएगा, यह हाईडरोज नहीं जाकर लग जाएगा, मतलब यह ऐसा, CO2, कारबंडा योकसाइड गैस निकल जाएगी, CO2 गैस निकल गी, मतलब क्या हुआ, इतना जो है, हम खिलियर कर चुके हैं, कि इसका क्या बना, इस से जो है, एक हमारा, यह कंपाउंड बन साइड, अब नमरिंग, मतलब यूम कैसा करते ही, एन टरमिनल साइड बाले जो हमाइनल असुट को पहले लिखते हैं, तो एन टरमिनल साइड में यह वाला जो अगर इसकी बात करूं, wykorथो यह क्या है, यह ऴाला क्या है हमारा ल्यूसिन क्या है यह हमारा ल्यूसिन तो यह क्या है हमारा ल्यूसिन एल ए यू ए यू इसा मैंने लिख दिया क्या क्या बनना है हमारा टोलूइन बनना है कारबंडा योकसाइड बनना है देखना कौन सा है फेनिल एलानिल ल्यूसिन टालूइन कारबंडा निकलती है, यह जो भी हमने लगाय है ने प्रोटेक्शन के लिए लगाय है, फ्रोटेक्शन के लिए, ठीकर एंड टर्मिनल साइड का प्रोटेक्ट करता है हमारा यह गुरुम, तो इसका जो हमने कहा है? D.Protection कर रहा है, अब के लिए